बबा महकाल की नगरी उज्जेन में एक मंदिर ऐसा भी है जो 2000 वर्ष पुराना है और यहां मंदिर में विराजित मूर्ती विश्व की एक मात मूर्ती है जिसमें सफेद हाती पर लक्ष्मी जी बैठी हुई है उज्जेन की नई पीट में इस्तित लक्ष्मी मात मंदिर के नाम से प्रसिद्ध है इस मंदिर में भक्तों का ताता लगा ही रहता है गज्लक्ष्मी मंदिर में दीपा वली पर पर चार दिस्वी आयुजन किया जाता है और यहां धंतेरस से पढ़वा तक श्रद्धालों का इस वर्ष्मी श्रद्धालों का माता की दर्शन करने पहुँच रहे हैं यहां धंतेरस से चार दिन तक विशेस पूजन अर्चन किया जा रहा है धंतेरस की दिन माता का दूद से अभिशेक किया गया रूप चतो दर्शी पर माता को उप्टन लगाया गया और दीपा वली पर 21 सो लीडर दूद से अभिशेक किया जाएगा सफेध हाथी पर विराजी माता लक्षमी की ये मूर्दी देखते ही बनती है बताया जाता है कि ये सफेध हाथी एरावत हाती ही है जो समुद्र मंथन के समय प्रकट हुआ था यहां इस मंदर में दर्शन मात्र से ही लोग पेट में इस्तित है जो नगर का मध्य छेतर है ये मंदर के भार चाही तरब स्राफा बजा रहे है ये गजलक्षमी की जो मूर्ती है राजा विक्रमदित्ती के राज लश्मी के लिए इनका वर्णन इसकंद पुराण में 24 महादेवी में जो आता है मुख रूप से गजलक पर उज्यन के ऐसी दुल्लब परतिमा एरा वथाती जो एरा वथाती सफेदाती उस पर विराज देए